A very good morning to all B.Ed students, learners, teachers, motivators and well-wishers. आज की इस वीडियो में हम बीएड फर्स्ट ईयर के तीसरे पेपर Teaching and Learning शिक्षण एवं अधिगम, जो कि 2019 में चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी सिरसा द्वारा प्रश्न पत्र के रूप में बनाया गया था, के संबंध में अध्ययन करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel Let's Online Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी ही इस YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बीएड के संबंध में अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। पिछले कुछ दिनों से हम बीएड के संबंध में वीडियो बना रहे हैं। इससे हमारा एकमात्र उद्देश्य यही है कि बीएड के स्टूडेंट को इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। इसलिए आप अपने सभी बीएड कुलीग्स को ये वीडियो व्हाट्सएप या किसी अन्य माध्यम के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इन वीडियो के माध्यम से फ़ायदा मिल सके और बीएड के ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी हमसे इस मुहिम में जुड़ सकें। बीएड से संबंधित काफ़ी मटेरियल हम टेलीग्राम चैनल जो कि let's Online Education के नाम से है, वहाँ पर भी हम अपलोड करते हैं। अगर आपको इस संबंध में कोई दिक्कत आ रही है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप हमारे इस WhatsApp number nine three five five six nine five seven five three number पर व्हाट्सएप या टेलीग्राम के माध्यम से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी सिरसा द्वारा 2019 में बीएड के लिए जो वार्षिक परीक्षा का आयोजन किया गया था, उस परीक्षा में इस प्रश्न पत्र का निर्माण किया गया था। अगर आप किसी भी तरह की कोई तैयारी कर रहे हैं और उस तैयारी के लिए आप पिछले कुछ सालों के प्रश्न पत्रों का अध्ययन कर लेते हैं तो इससे आपको प्रश्न किस रूप में निर्माण किए जाते हैं के बारे में समझते हुए पढ़ने में बहुत ही अधिक सहायता प्राप्त होती है। प्रत्येक क्वेश्चन पेपर को पहले इंग्लिश मीडियम में और उसके बाद में हिंदी माध्यम में दिया हुआ होता है। अगर आप इंग्लिश माध्यम से हैं तो हिंदी माध्यम को भी एक बार पढ़ लें और अगर आप हिंदी माध्यम से हैं तो इंग्लिश माध्यम को भी एक बार ज़रूर पढ़ लें। तो पहला जो क्वेश्चन है उसमें चार शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं जो कि प्रत्येक यूनिट में से एक एक प्रश्न पूछा जाता है। Cooperative teaching, hardware and software approach, element of teaching models, simulation teaching. तो ये चार प्रश्न जो है वो चार यूनिट में से पूछे गए हैं।
शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के बाद में लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होते हैं, जो कि प्रत्येक यूनिट में से दो दिए होते हैं और इन दो प्रश्न में से एक प्रश्न का आपको उत्तर देना होता है। अगर आप दोनों ही प्रश्न का उत्तर दे देते हैं तो ऐसी परिस्थिति में जो प्रश्न आपने पहले किया हुआ है वो चेक कर दिया जाता है और दूसरा क्वेश्चन जो आपने उसी यूनिट में से किया है वो क्रॉस कर दिया जाता है, यानी कि उसके नंबर नहीं दिए जाते हैं। Discuss the various phase of teaching in detail. Teaching and learning are two sides of the same coin. Justify this statement by discussing the relationship between teaching and learning. तो दोनों ही प्रश्न जो है वो आपको सोच करके, समझ करके, किसी भी बड़े प्रश्न का उत्तर देने से पहले एक बार आप अपने दिमाग में एक स्केच तैयार कर लें कि किस रूप में किन किन पॉइंटों को ध्यान में रखते हुए, हेडिंग को ध्यान में रखते हुए आप इस प्रश्न का ज़्यादा अच्छे से उत्तर दे सकते हैं। और दोनों प्रश्नों में जिस प्रश्न का आप ज़्यादा अच्छे से उत्तर दे सकते हैं उसी प्रश्न का आपको चुनाव करना चाहिए। यूनिट नंबर दो में discuss the meaning, concept and scope of education technology in India. Explain in detail the various models of communication. तो ये दोनों ही प्रश्न हैं, उसमें चौथा प्रश्न जो होता है एजुकेशन टेक्नोलॉजी, अगर ये आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है तो यहाँ आप इसको अच्छे से उत्तर दे सकते हैं। यहाँ जबकि पांचवें प्रश्न में वेरियस मॉडल ऑफ कम्युनिकेशन, संप्रेषण के जो अलग अलग मॉडल्स हैं उनके बारे में यहाँ बताना होगा। Discuss in detail Herbartian approach of lesson planning by taking an example of your teaching subject. तो हर्बर्टेरियन जो अप्रोच है उसके अकॉर्डिंग एक लेसन प्लानिंग के बारे में आपको उदाहरण के रूप में यहाँ अपने सब्जेक्ट का वर्णन करना है। Explain in detail Bruner concept attainment model. तो बर्नर का जो मॉडल है उसके बारे में यहाँ प्रश्न में डिटेल में आपको वर्णन करना होगा। मुख्य मुख्य जितने भी बिंदु हैं उन सभी बिंदुओं के बारे में आपको यहाँ चर्चा करनी होगी। यूनिट नंबर चार, discuss the role of online media in the professional development of a teacher. Online media का एक टीचर के प्रोफेशनल डेवलपमेंट में क्या रोल है, प्रश्न काफ़ी समझ करके अगर आप उत्तर दो तो काफ़ी आसान और बढ़िया प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न, differentiate between linear and branching style of programming. तो यहाँ प्रोग्रामिंग के ये जो दो टाइप हैं उनके बारे में आपको डिफरेंस करना है। इसकी बजाय अगर ये प्रश्न online media, role of online media, ये थोड़ा सा ज़्यादा है, आसान सा लगता है। अगर इस प्रश्न को आप थोड़ा सा समझ करके उत्तर देने का प्रयास करो तो ये काफ़ी बढ़िया है।
इंग्लिश मीडियम के बाद में इसी क्वेश्चन पेपर के साथ ही सभी प्रश्नों को हिंदी माध्यम में भी अनुवाद किया हुआ होता है। तो इसमें जो शॉर्ट आंसर टाइप है वह है सहकारी शिक्षण, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दृष्टिकोण, शिक्षण मॉडल के तत्व और सिमुलेशन शिक्षण। टीचिंग के जो माइक्रो टीचिंग में एक तरह से जो माइक्रो टीचिंग के बाद जो सिमुलेटेड डिस्कशन और मेगा लेसन है उस चीज़ के संबंध में यहाँ ये अगर आपने वो फाइल में बहुत अच्छे से समझ करके बनाया हुआ है तो यहाँ आप इसको अच्छे ढंग से वर्णन कर सकते हो। बीएड फर्स्ट ईयर के ही third paper learning and teaching के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं या इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं के संबंध में हमने एक वीडियो का निर्माण किया हुआ है। तो आप एक सिलेबस का प्रिंट आउट निकालें। अगर आपके पास सिलेबस नहीं है तो आप हमारे इस चैनल पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपको सिलेबस की कॉपी जो है वो सेंड कर दी जाएगी और उस सिलेबस पर आप लर्निंग एंड टीचिंग में जो इम्पोर्टेंट टॉपिक या इम्पोर्टेंट क्वेश्चन टाइप में बताए गए हैं उन सभी को मार्क कर लें और इनको एक तरह से अच्छे ढंग से पढ़ें ताकि आप बीएड में क्वेश्चन पेपर को अच्छे ढंग से अटैम्प्ट कर पाएँ और अच्छी परसेंटेज प्राप्त कर सकें। हिंदी मीडियम में यूनिट नंबर एक, विस्तार से शिक्षण के विभिन्न चरणों का वर्णन कीजिए। शिक्षण और सीखना एक ही सिक्के के दो पक्ष हैं या पहलू हैं, पक्ष और पहलू के रूप में। शिक्षण और सीखने के बीच संबंधों पर चर्चा करके इस कथन को न्याय संगत बनाइए। तो यहाँ इस दूसरे प्रश्न में आपको एक तरह से जो अपनी समझ है उसके अनुसार इस चीज़ का एक तर्कसंगत रूप में वर्णन करना होगा। यूनिट नंबर दो में विस्तार से शैक्षिक प्रौद्योगिकी के अर्थ, अवधारणा और दायरे पर चर्चा कीजिए। शैक्षिक प्रौद्योगिकी यानी कि एजुकेशन टेक्नोलॉजी। प्रश्न नंबर पांच, संचार के विभिन्न मॉडल विस्तार से समझाइए। इकाई नंबर तीन में अपने शिक्षण विषय पर एक उदाहरण लेकर पाठ योजना के हार्बर्टेरियन दृष्टिकोण की विस्तार से चर्चा कीजिए। प्रश्न नंबर सात, विस्तार से ब्रूनर की अवधारणा प्राप्ति मॉडल को समझाइए। इकाई नंबर चार, एक शिक्षक के पेशेवर विकास में ऑनलाइन मीडिया की भूमिका पर चर्चा कीजिए। प्रोसेसिंग की रेखकीय और शाखा शैली के बीच अंतर कीजिए।
आप इन प्रश्नों को अपने एक पेज पर या आपके पास जो सिलेबस की कॉपी है उस पर टिक मार्क भी कर सकते हैं। उसके अतिरिक्त अगर आप इस प्रश्न पत्र की पीडीएफ कॉपी चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या आप इस यूट्यूब चैनल के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि आपको इस प्रश्न पत्र की पीडीएफ कॉपी जो है वो भेजी जा सके। आप इस यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं कि लर्निंग एंड टीचिंग सब्जेक्ट के संबंध में हमने जो वीडियो बनाई थी उसको करीबन तीन सौ इक्यावन विद्यार्थियों ने देख ली है। तो जैसे जैसे विद्यार्थी हमसे जुड़ते जा रहे हैं वैसे वैसे वो इन वीडियो को बड़ी संख्या में देखते जा रहे हैं। इस चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रत्येक वीडियो के अलग अलग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब आप क्लिक करोगे तो वहां आपको इन बीडीए बीएड से संबंधित जो वीडियो हैं उनके यहाँ लिंक प्राप्त हो जाएंगी। जो भी वीडियो आप देखना चाहते हैं, जैसे बीएड के सिलेबस के संबंध में ये वीडियो या बीएड की फाइलों के संबंध में, फिर ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और topic childhood and growing up, contemporary India and education, learning and teaching, तो इस तरह इन प्रश्नों के संबंध में, इन बिंदुओं के संबंध में यहाँ हेडिंग और फिर उसके बाद में ये ब्लू लाइन एक हाइपरटेक्स्ट के रूप में, लिंक के रूप में दी हुई है। तो इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे वो वीडियो तुरंत चलना शुरू हो जाएगी। एक बार फिर आप सभी अपने बीएड कुलीग्स को इन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को इसका फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।